Good morning everyone. सो आज आपके लिए लेकर आ गए हैं ssc gd constable 2022 के लिए english के प्रीवियस ईयर का कंप्लीट मॉक टेस्ट। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं english में किस तरह के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। तो बिना किसी देरी के क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, select the most appropriate option to fill in the blank number 4। यहाँ पर आपको एक पैसेज दिया हुआ है, पैसेज के अंदर आपको कुछ ब्लैंक्स दिए हुए हैं, आपको उन ब्लैंक्स को यहाँ पर फिल करना है। ब्लैंक्स को फिल करने से पहले आपको एक चीज का बहुत ध्यान रखना है। हम कई बार क्या करते हैं, डायरेक्ट देख लें, देख लेते हैं फिल इन द ब्लैंक से हम स्टार्टिंग से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। When the air is clean the sunset blank, और यहाँ पर हम फॉर ड्यू because एज देखना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है, एसएससी इस तरह से काम इस बार करने लगी है कि सबसे पहले देखो उसने 4 नंबर यहाँ पर आपसे पूछा है, होना 1 चाहिए, बट आपने अगर ये ध्यान नहीं दिया, फटाफट बस ब्लैंक देखा और तो आपका आंसर यहाँ पर गलत हो जाएगा। ठीक है, सो इस चीज को आपको ध्यान देना है, कुछ देर रुक के सवाल को जरूर पढ़ना है, क्वेश्चन को जरूर रीड करना है कि वो आखिर में कौन से ब्लैंक के अंदर आपसे फिल करवाना चाहता है। 4 पूछा है तो देखिएगा यहां पर है sunset over the sea may also be orange. कह रहा है जो सनसेट था, ये जो पैसेज है सनसेट के बारे में, ठीक है। Sunset over the sea, sea over the sea का मतलब समुंदर से ऊपर, मे आल्सो बी ऑरेंज, कैसा था, ऑरेंज था आपका, ऑरेंज कलर के अंदर, ठीक है। And salt particles in the area, ठीक है। किस वजह से था आपका ऑरेंज था, एंड क्या थे उसके अंदर, कह रहा है कि जो आपका जो सूर्य जो था समुद्र से ऊपर था वो भी कैसा हो सकता था आपका ऑरेंज कलर का, और क्या थे साल्ट पार्टिकल्स की वजह से। किसकी वजह से, सॉल्ट पार्टिकल्स के ऊपर जब सनरेज जा रही थी उसकी वजह से कैसा हो रहा था, ऑरेंज। तो जब भी आप किसी के लिए रीजन देते हो कि ये चीज इस वजह से हो रही थी कि आपका ऑरेंज था, किसकी वजह से, साल्ट सॉल्ट पार्टिकल्स की वजह से, तो उसके लिए हम यूज करते हैं ड्यू टू। क्या यूज करते हैं, due to. So right answer यहां पर क्या होगा आपका, due to is the right answer. Because हम किसके लिए यूज करते हैं, जब कोई हम रीजन दिया जाता है, ठीक है। आप, अ, फॉर हम किसके लिए यूज करते हैं, जब आप किसी पर्सन के लिए करते हैं। This flowers is for, uh, Rohan, ये फूल जो है वो किसके लिए, रोहन के लिए है, ठीक है। एज हम करते हैं किसी के जैसे के लिए, ठीक है। सो यहाँ पर ड्यू टू का मतलब किसी चीज की वजह से कोई चीज होती है उसके लिए ड्यू टू यहाँ पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड, सेकंड कह रहे हैं select the most appropriate synonym of the given word. यहां पर आपको सिनोनियम बताना है, आपको इसके जैसा सेम वर्ड बताना है। वर्ड यहां पर है आपका, अ, विजिबल, ठीक है। वर्ड यहां पर क्या आपका विजिबल। विजिबल का मतलब क्या होता है, जो आपको दिखाई दे, ठीक है, दिखाई दे। तो देखिए सीक्रेट का मतलब क्या होता है यहां पर, जो छुपा हुआ हो। तो विजिबल का मतलब जब ओपन है सबको दिखाई दे, तो छुपा हुआ तो यहां पर गलत हो गया, ठीक है।
अगर मैं यहाँ पर बात करूँ हिडन, ठीक है, तो हिडन भी यहाँ पर क्या हो गया, छुपा हुआ, गलत हो गया, ठीक है। अगर मैं आपकी बात करूँ वेक की, तो ये भी आपका क्या हो गया, गलत हो गया। इसका मतलब भी क्या होता है, अस्पष्ट होना। लेकिन एपरेंट का मतलब यहाँ पर होता है जो स्पष्ट दिखाई दे। सो राइट आंसर क्या होगा, option B is your right answer. चलिए आगे कहते हैं, आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन बताना है, यहाँ पर क्या होगा, to give group of words. A person who knows everything, एक ऐसा आदमी जो हर कुछ जानता है, उसके लिए कौन सा वन वर्ड यूज करेंगे। तो देखिए जो आपका नाइव होता है ना, इसका मतलब आपका होता है, आपका एक तरह से आप मान सकते हो भोला आदमी, ठीक है। नाइव का मतलब होता है भोला भाला आदमी, ठीक है। तो यहाँ पर नाइव गलत हो जाएगा आपका, ठीक है, भोला भाला तो सब कुछ जान नहीं सकता। इंटेलिजेंट का मतलब समझदार होता है, लेकिन सब कुछ जानने वाला यहाँ पर नहीं होता, ठीक है। ओमिनी प्रेजेंट का मतलब होता है जो सब जगह प्रेजेंट हो, सब जगह हो, जैसे परमात्मा, the God is omnipresent, मतलब गॉड सब जगह प्रेजेंट है आपका, ठीक है। सो ओमनी प्रेजेंट भी ये नहीं होता, ठीक है। ओमनीसिकेंट जो होता है, इसका मतलब होता है, ओमनीसिकेंट का मतलब होता है सर्वव्यापी, सर्वज्ञानी, मतलब जो सब कुछ जानता हो। So option B is your right answer, ठीक है। चलिए ऑप्शन फोर, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है, वन वर्ड है आपके लिए, one who examine a company's financial record, एक ऐसा आदमी जो कंपनी के फाइनेंशियल रिकॉर्ड को देखता है। तो कंडक्टर क्या करता है, कंडक्टर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के अंदर आपके व्हीकल को कंडक्ट करता है, आपके टिकट्स वगैरह काटता है, ठीक है। ऑथर क्या होता है, ये आपकी बुक्स लिखता है, ठीक है। इंस्ट्रक्टर क्या होता है, फिजिक, जैसे कि आपका जो स्पोर्ट्स वगैरह होते हैं उसमें आपको इंस्ट्रक्ट करता है। बट ऑडिटर क्या होता है, जो आपके बही खातों का लेन देन का हिसाब रखता है। तो auditor is your right answer, option C is your right answer, ठीक है। चलिए select the most appropriate option to fill the blank. The doctor blank her to stop eating fried food. Doctor ने उसको कहा कि आपको फ्राइड फूड नहीं खाना, तो डॉक्टर ने क्या कहा होगा, उसे एडवाइस किया होगा, उसको सजेशंस दिया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए advice is your right answer. Consider का मतलब क्या होता है, किसी चीज को कंसीडर कर लेना, ठीक है, मतलब आप किसी चीज को मान लेना, ठीक है। तो यहाँ पर मानना तो होता नहीं, डॉक्टर तो उसको कोई सजेस्ट कर रहा है। अरेंज का मतलब किसी चीज को यहाँ पर अरेंज करना, और एक्सप्रेस का मतलब अपनी फीलिंग्स जैसे एक्सप्रेस करना, व्यक्त करना। तो डॉक्टर तो आपको एडवाइस ही यहाँ पर करता है, तो advice is your right answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate meaning of the given idiom का आपको बताना है प्ले फॉर टाइम, ठीक है। प्ले फॉर टाइम का मतलब होता है समय के साथ खेलना, की मतलब जब आपको ज्यादा समय चाहिए होता है तो आप समय के आप खेलना स्टार्ट कर देते हो, मतलब ट्रिक्स चलना शुरू कर देते हो, टाल मटोल करना, जिससे कि आपको ज्यादा टाइम यहां पर मिल जाए। तो टू मेक एक्सक्यूजेज और do things to gain time यहां पर, ठीक है, कि मतलब आप कुछ ऐसे बहाने लगाने, कुछ ऐसे एक्सक्यूजेज देने जिससे आपको ज्यादा टाइम यहां पर मिल जाए, ठीक है। चलेगा। अ, क्या है यहाँ पर, select the appropriate option that substitute underline आपका यहाँ पर है भाई टू अर्न, ये अंडरलाइन है भाई, यहाँ पर अंडरलाइन रह गया था। आपको कह रहा है अंडरलाइन जो एक वर्ड किया हुआ है उसको आपको सब्सटीट्यूट बताना है कि क्या होगा उसका, ठीक है। I am sure he will grab the chance to earn some extra money, मैं यहाँ पर श्योर हूँ, कंफर्म हूँ कि वह कोई ना कोई मौका ऐसा पकड़ लेगा कुछ एक्स्ट्रा मनी कमाने का, ठीक है। तो एक चीज आप याद रखिएगा, जब भी टू होता है आपके पास, जब भी टू होता है उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही ऑलवेज आती है, बेस फॉर्म आती है, ओरिजिनल फॉर्म में एस और ई एस उसके बाद यूज नहीं होता है। तो ऑलवेज याद रखना टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर एस लग रहा है, अर्न लग रहा है, एस लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे टू अर्न्स नहीं हो सकता, टू अर्न नहीं हो सकता, ऑफ अर्न्स का यहाँ पर गलत है। यहाँ पर मैंने आपको बताया टू के बाद वन की फर्स्ट फॉर्म ही आती है, तो यहाँ पर ये फर्स्ट फॉर्म है, सो नो सब्सटीट्यूशन is require. ये जो आपके पास दिया हुआ है वर्ड, ये बिल्कुल आपका क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Select the most appropriate meaning of the given idiom, आपको इडियम का मतलब बताना है। टू ब्रेथ वंस लास्ट, आखिरी सांस लेना, ठीक है। आखिरी सांस लेने का मतलब क्या होता है, तो आखिरी सांस लेने का मतलब होता है टू डाई, ठीक है, मर जाना। आखिरी सांस लेने का क्या होता है, किसी ने अपनी आखिरी सांस ली, मतलब कि मर जाना, टू, टू डाई आपका, ठीक है। चलेगा, टू डाई यहां पर हो गया। उसके बाद है select the most appropriate option that can substitute. आपको अंडरलाइन किया हुआ वर्ड है, ये जो पैराग्राफ के अंदर आपका वर्ड है, अ, ब्रैकेट के अंदर जो वर्ड है उसके अंदर आपको बताना है कि इसका क्या होगा, ठीक है। Microwave ovens heat food quickly, anxiously and safely, but do not brown और bake food in the way that conventional ovens do, ठीक है। तो देखिएगा इसका मतलब क्या होता है, एनेक्सली का मतलब होता है उत्सुकता के साथ, ठीक है, किसी चीज से उत्सुकता के साथ किसी काम को करना। तो मतलब कि इसका मतलब यहां पर हो गया कि आप किसी चीज को परफेक्टली कर रहे हो, उत्सुक हो किसी चीज को करने के लिए, फास्ट करने के लिए। तो देखिएगा एंगरली, गुस्से का मतलब और यहां पर यह नहीं होता है, यहां पर फिट नहीं बैठेगा, क्योंकि माइक्रोवेव के बारे में बताया जा रहा है कि जो नए माइक्रोवेव है, ठीक है, वो जल्दी और सेफ्टी के साथ फूड को करते हैं गर्म, जबकि पुराने नहीं कर पाते थे, ठीक है। चलिए अब यहां पर कह रहा है कि एफ, अ, ब्यूटीफुली, ब्यूटीफुली का भी कोई मतलब नहीं निकल रहा, एक्सीडेंटली का भी कोई मतलब यहां पर नहीं है, एफिशिएंटली का मतलब बिल्कुल प्रॉपर तरीके से, तो efficiently is your right word यहां पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपको कह रहे हैं सब्सटीट्यूट, बट सब्सटीट्यूट बताना है आपको, अ, underline segment, you need to get the cholesterol, अब यहां पर अंडरलाइन क्या है, from out of your system, ठीक है, ये भाई यहां पर अंडरलाइन आपका, ठीक है। You need to get the cholesterol from out of your system, तो अंडरलाइन किसके नीचे है, from out of your system. अब आपको बताना है क्या रिप्लेस यहां पर करेगा उसको, ठीक है। Out of your system no substitution is require, out your system, from out of your system. तो देखिएगा आउट ऑफ जो होता है ना, आउट ऑफ, ठीक है, ये अपने आप में क्या होती है, प्रीपोजिशंस होती है, इसको ड्वेल प्रीपोजिशन यहां पर आप बोलते हैं, ठीक है। तो जब यहां पर एक प्रीपोजिशन है जिसका मतलब है कि आपको जरूरत है कोलेस्ट्रॉल को आउट ऑफ योर सिस्टम, आपके सिस्टम से बाहर करने की, तो यहां पर एक आपके पास आई हुई है प्रीपोजिशन पहले ही आउट ऑफ, तो इसके पहले फ्रॉम भी एक प्रीपोजिशन है, सो यहां पर प्रीपोजिशन दो बार लगाना आप पर सुपरफ्लक्स हो जाएगा। तो यहां पर दूसरी प्रीपोजिशन जो पहले वाली है फ्रॉम, इसका कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, only out of your system, out of your system इस सेंटेंस को कंप्लीट कर रहा है कि आपको जरूरत है आपके कोलेस्ट्रॉल को आपकी बॉडी से बाहर निकालने का, ठीक है। सो यहां पर फ्रॉम जो है वो गलत है, only out of your system is correct, ठीक है। चलेगा क्वेश्चन नंबर 11, एक blank mind rarely meets a dead end, it continues the search of the answers. A blank mind, कैसा माइंड होगा जो आपके क्वेश्चंस को, क्वेरी को सोचता रहेगा, कुछ नया सीखना चाहेगा, ठीक है। पेक्यूलियर का मतलब क्या होता है आपका, वेयर्ड का मतलब और स्ट्रेंज का मतलब। देखिएगा इन तीनों के मतलब ही आपके होते हैं स्ट्रेंज। यहां पर पेक्यूलियर का मतलब होता है स्ट्रेंज, मतलब कुछ अलग ही तरीके से। वेयर्ड का मतलब भी होता है जब आप किसी चीज से एक वेयर्ड बिहेवियर करते हैं, एक स्ट्रेंज, एक, एक अलग तरीके से अगर कोई बिहेव करता है, और ऐसे ही स्ट्रेंज, तो इन तीनों का मीनिंग तो एक है, ठीक है। क्यूरियस का मतलब होता है उत्सुकता, किसी चीज को जानने की उत्सुकता। तो जो आपके जानने की उत्सुकता होगी तभी आप, अ, सर्च करोगे आंसर्स डिफरेंट डिफरेंट चीज के। So right answer is curious is your right answer, ठीक है। चलेगा आगे चलते हैं 12 पे। अ, फिल इन द ब्लैंक से a dialogue is a blank between two और मोर पीपल्स। ए डायलॉग होता है वो ब्लैंक होता है दो, एक या दो से ज्यादा पीपल्स के बीच में। जब आप कोई डायलॉग बोलते हो, मान लो दो आदमी खड़े हैं, ठीक है, गब्बर खड़ा है और, अ, ज-, वीरू खड़ा है, वो कहता है, अ, गब्बर मैं तेरा खून पी जाऊंगा, गब्बर कहता है पी के दिखा, मैंने तेरे हाथ बांध रखे हैं। तो ये क्या हो गया, डायलॉग हो गया। तो ये डायलॉग क्या है, संवाद है, दो आदमियों के बीच की बातचीत है, संवाद है। और संवाद को आप क्या बोलते हो, कन्वर्सेशन, ठीक है। कन्वर्सेशन यहां पर option 1 is your right answer, ठीक है। कमीशन होता है किसी ग्रुप, एक चार पांच आदमियों का एक ग्रुप बना देना किसी चीज के ऊपर नजर रखने के लिए, उसको कमीशन बोलते हैं। अ, कन्वर्टेबल होता है आपका किसी चीज को कन्वर्ट करना। कन्वर्जन होता है किसी एक चीज से दूसरी चीज के अंदर ही कन्वर्ट करना, ठीक है। So conversation is your right answer, बातचीत, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 यहां पर देखते हैं। आपको, अ, क्या करना है यहां पर, एरर फाइंड आउट करना है, ग्रामेटिकल एरर, ठीक है। Mohan told to Sagar that he was looking very pale, ठीक है। अब देखिए सागर, सागर को कहा that, that he कि वह, बिल्कुल सही है, नो एरर, यहां पर नो एरर है। वॉज लुकिंग, ठीक है, वो लग रहा था, वो लग रहा था, ठीक है, नो एरर। वेरी पेल, बहुत ज्यादा पिलवासा सा, कमजोर सा, नो एरर। अब इन तीन पार्ट्स में तो एरर आपका है नहीं, ठीक है, क्योंकि ग्रामेटिकल ठीक है। अब बचा मोहन, मोहन टोल्ड टू, तो यहाँ पर किसका एरर बन रहा है? नरेशन का, डायरेक्ट इनडायरेक्ट का। ये जो सेंटेंस है ये डायरेक्ट स्पीच में है। डायरेक्ट स्पीच का मतलब क्या है कि मोहन ने डायरेक्ट किसको कहा यहाँ पर? सागर को। मोहन के बीच में कोई तीसरा आदमी नहीं था जो इनडायरेक्टली उसकी बात को किसी तीसरे आदमी को बता रहा हो। डायरेक्ट मोहन सागर को कह रहा है। तो जब हम टू टोल्ड टू यूज करते हैं तो वो होता है किसमें? इनडायरेक्ट स्पीच में। लेकिन यहाँ तो डायरेक्ट दो आदमी बात कर रहे हैं कि मैंने उससे कहा भाई तू कमजोर लग रहा है, तो यहाँ पर डायरेक्ट स्पीच के अंदर टू जो है वो यहाँ पर यूज नहीं किया जाता। सो राइट फॉर्म क्या होगी यहाँ पर? मोहन टोल्ड टू के अंदर एरर है, राइट होगा यहाँ पर टू, यहाँ पर कट जाएगा। Mohan told Sagar that he was looking very pale, ठीक है, चलेगा, ठीक है भाई। चलिए आगे चलते हैं। Select the incorrectly spelled word, आपको गलत स्पेलिंग बताना है। देखिए स्टेशनरी, डिक्शनरी, वॉलेंटरी, डिलीवरी, ठीक है। तो डिलीवरी की स्पेलिंग होती है D L I V R Y, correct है यहाँ पर, ये बिल्कुल सही है। S T A T I O N A R Y stationery बिल्कुल सही है। V O L U N T A R Y बिल्कुल सही है, लेकिन डिक्शनरी की स्पेलिंग यहाँ पर गलत है। डिक्शनरी की स्पेलिंग होती है D I C T I O N A R Y, N A R Y, N E R Y यहाँ पर गलत हो गया। तो डिक्शनरी इज द करेक्ट आपका जो होगा गलत है, स्पेलिंग सही होती है एन ए आर वाई, ठीक है। चलिए अब अगला है one word substitution, everything that leads to death, ऐसी चीज जो मृत्यु के की तरफ आपको लेकर जाती है, फैटल, ठीक है। आपने कई जगह सुना होगा फैटल इंजरी, फैटल इंजरी मतलब मृत्यु के बराबर बिल्कुल, मतलब कि डेथ के करीब उसकी फैटल इंजरी उसको हो गई, मर, इसलिए वो मर गया कि उसको लेट टू डेथ की तरफ वो इंजरी ले गई, ठीक है, फैटल इंजरी। फैटल फाइट, आप सुनते हो दो लोगों के अंदर फाइट होगी, फैटल कैसी, जान से मारने की फाइट, ठीक है। So fatal is your right answer, ठीक है। स्कैरी का मतलब होता है डरावना, ठीक है, और यहाँ पर सीरियस का मतलब भी क्या होता है आपका, डरावना, ठीक है। ओमनियस का मतलब भी यहाँ पर क्या होता है, अस्पष्ट टाइप का आपका, ठीक है, चलेगा। तो fatal is your right answer. आगे बात करते हैं, select the most appropriate antonym of the, आपको अपोजिट बताना है वाइटल। वाइटल का मतलब पहले होता है important, important, necessary, important necessary जो बहुत ज्यादा जरूरी है। रिवाइटल, रिवाइटल एक गोली आती है, आपने सुना होगा रिवाइटल, एक गोली लो रहो सारे दिन फिट। वाइटल मतलब कि आपको दोबारा से री, रिवाइटल मतलब नेसेसरी है दोबारा से एक्टिवेट करने के लिए, ठीक है, चलेगा। तो यहां पर इसका आपको एंटोनियम बताना है, तो रिवाइटल का मतलब नेसेसरी, और ट्रिवियल का जो मतलब होता है ये होता है आपका अननेसेसरी, अननेसेसरी, ठीक है। तो ट्रिवियल जो होता है आपका, इसका मतलब अननेसेसरी, सो राइट इसका एंटोनियम क्या होगा, ट्रिवियल। क्रिटिकल का मतलब होता है बिल्कुल ऐसा जो बिल्कुल क्रिटिकल कंडीशन है, बिल्कुल, अ, पॉइंट टू पॉइंट की कंडीशन है, कुछ भी हो सकता है। मैनुअल का मतलब आपका, आप मैनुअल कोई काम को करते हैं। क्रूशियल का मतलब बहुत जरूरी है, क्रूशियल, ठीक है, अ, इंपॉर्टेंट है। और ट्रिवियल का मतलब होता है आपका जो अननेसेसरी, अनइम्पोर्टेंट यहाँ पर, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट अनइम्पोर्टेंट याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद एंटोनियम एक और आ गया भाई, अ, यहाँ पर है प्रीकेरियस, ठीक है। प्रीकेरियस का मतलब आपको यहाँ पर बताना है। प्रीकेरियस का मतलब होता है आपकी ऐसी चीज जो कि आपकी डेंजरस हो, ठीक है। प्रीकेरियस का मतलब होता है आपका डेंजरस भाई यहाँ पर, ठीक है, डेंजरस। प्रीकेरियस का मतलब होता है डेंजरस, भयानक, आपका खतरनाक, ठीक है। सो उसका एंटोनियम क्या होगा यहाँ पर, सेफ, ठीक है। डेंजरस, अनसर्टेन और पेरिलस का मतलब भी क्या होता है, इन दोनों का डेंजरस, इसका मतलब भी यही होता है। और अनसर्टेन का मतलब जो कि आपका निश्चित नहीं है, और सेफ का मतलब आप सुरक्षित है, ठीक है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं। 18 कह रहा है select the most appropriate synonym of the word, ठीक है। सिनोनियम आपको बताना है, समानार्थी शब्द बताना है। थ्रेट, थ्रेट का मतलब, थ्रेट का मतलब होता है धमकी देना, मतलब कि किसी को जान से माने, मारने की धमकी देना, चोरी की धमकी देना, कुछ भी धमकी देना, मतलब उसका आपको सिनोनियम क्या होगा यहाँ पर। देखो सजेशंस, आप धमकी दे रहे हो तो भाई उसको राय तो दे नहीं रहे कि भैया मैं आपके साथ यूँ करूँगा तो गलत हो गया। प्रूफ, अब आप धमकी दे रहे हो तो उसको प्रूफ थोड़ी ना संभला रहे हो कि हम आपका प्रूफ है, प्रूफ भी गलत हो गया। अटेंशन भी यहाँ पर गलत है, आप उसको धमकी देकर अटेंशन थोड़ी ना ले रहे हो। यहाँ पर रिस्क, रिस्क का मतलब होता है उस किसी चीज का खतरा, तो धमकी का मतलब भी खतरा है, जान से मारने की धमकी मतलब खतरा, जान को खतरा, ऐसे ही रिस्क का मतलब भी खतरा, ठीक है। So risk is the synonym, ठीक है। Find the error 19, she left hers umbrella at the office, ठीक है। तो देखिएगा शी लेफ्ट, वह भूल गई, no error. At the office, office के अंदर भूल गई, नो एरर। तो एरर किसमें होगा भाई, या नहीं भी होगा, हर्स अम्ब्रेला, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हर्स यूज किया गया है, हर्स जो होता है वो पोजेसिव, पोजेसिव प्रोनाउन होता है यहाँ पर, ठीक है। अब पोजेसिव प्रोनाउन को आप कहाँ यूज करते हो, नाउन की बार-बार रिपीटिशन हो रही है, ठीक है, नाउन की बार-बार रिपीटिशन हो रही है, तो उससे बचने के लिए आप क्या यूज करते हो, आप पोजेसिव प्रोनाउन का यूज करते हो कि एक ही आदमी का बार-बार नाम आ रहा है कि ये घर भी उसका है, ये गाड़ी भी उसकी है, तो उसके लिए आप क्या करते हो, पोजेसिव प्रोनाउन का यूज। लेकिन यहाँ पर ओनरशिप दिखाई जा रही है, ठीक है, डायरेक्ट ओनरशिप जब दिखाई जाती है तो उसके लिए क्या होता है, पोजेसिव, पॉजिटिव एडजेक्टिव आप यहाँ पर क्या यूज करते हो, यूज करते हो। और पॉजिटिव एडजेक्टिव क्या होता है, हर, ठीक है, माई, ठीक है, ये क्या होते हैं पॉजिटिव एडजेक्टिव। और यहाँ पर हर्स, माइन, योर्स, ये क्या होते हैं आपके पॉजिटिव प्रोनाउन, ठीक है। सो पॉजिटिव जो एडजेक्टिव है वो यहाँ पर यूज होगा कि ये जो छाता है वो अपना छाता भाई उसका हक दिखा रहा है डायरेक्ट। सो यहाँ पर हर्स की जगह क्या आ जाएगा, हर अम्ब्रेला। सो यहाँ पर ये वाले पार्ट के अंदर क्या है आपका एरर है यहाँ पर, ठीक है। चलिए समझ में आ गया होगा। अ, 20, select the incorrectly spelt word, anniversary, felicitate और कॉन्ग्रेचुलेशंस और रेस्पॉन्स। देखिएगा रेस्पॉन्स की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, रिस्पॉन्स का मतलब होता है किसी को कोई रिस्पॉन्स देना, किसी को कोई जवाब देना, ठीक है। कॉन्ग्रेचुलेशंस का मतलब होता है बधाई देना किसी खास अवसर पर, ठीक है। और फेलिसिटेट का मतलब भी क्या होता है, किसी को बधाई देना, किसी के अच्छे मौके पर आपको उसको बधाई देना या उसकी तारीफ करना। अब एनिवर्सरी जो हो रहा है ना, यहाँ पर इन तीनों की स्पेलिंग तो बिल्कुल ठीक है, एनिवर्सरी की गलत है। एनिवर्सरी में आता है A double N I, A double N I, ना कि ए एन आई, ठीक है। ए एन आई नहीं होता, डबल एन आई आता है, तो एनिवर्सरी इज द करेक्ट, गलत है यहाँ पर, ए डबल एन आई यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका, ठीक है। चलेगा अगला, find the error. Neither the manager nor the employees was aware of the shortage of raw materials, ठीक है। देखिए नाइदर और आइदर का, नाइदर और नोर का जब भी आपका एरर बनेगा, देखिए नाइदर से और नोर से जब भी सेंटेंस आपका जोड़ा जाता है तो एक ही एरर हमेशा आपसे एग्जामिनर बनाएगा, उस पर ध्यान रखना, वो होता है हेल्पिंग वर्ब। ये यहाँ पर प्लूरल लेता है, क्या लेगा, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर लेगा, इसी का ही एरर 99% बनेगा। बस आप इस चीज को पकड़ लोगे, आपको सारे सेंटेंस में बाकी देखने की जरूरत नहीं। यहाँ पर देखो वोज लगा दिया, बस सीधा एरर बनेगा। यहाँ पर आपको वोज देखते के साथ क्या आएगा, वर यहाँ पर आएगा, तो डायरेक्ट आप कर देना इसके अंदर एरर है, ठीक है। सो जब भी कोई सेंटेंस नाइदर और नोर से जोड़ा जाता है तो हेल्पिंग वर्ब ऑलवेज प्लूरल लेगा, सिंगुलर नहीं लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप इस चीज का ध्यान रखना है, एरर इसी का बनेगा, ठीक है। चलेगा। ओ वाओ, इसके बाद आ गया आपके पास पैसेज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है fill in the blanks number 1 के अंदर, when the air is clear, जब एयर साफ थी, the sunset yellow, sunset yellow था, क्या था येलो, सनसेट कैसा दिख रहा था, येलो क्या था, दिख रहा था, क्योंकि सनसेट तो आपको दिखेगा, सूरज छपता है तो कैसा होता है येलो, तो दिखने के लिए क्या करते हैं, अपीयर्स, क्योंकि दिख रहा था, प्रेजेंट में चल रही है, ठीक है। When the air is clean, present है, इंडेफिनेट, सो जो आपकी यहाँ भी इंडेफिनेट यूज हो रहा है कि आपका वो कैसा दिख रहा था, येलो दिख रहा था, तो appears is the right answer, ठीक है। चलेगा। Because the light from the sun has passed a long distance through the air and the blue light blank scattered away. Blue light यहाँ पर है ब्लैंक स्कैटर्ड अवे, तो यहाँ पर देखिए अब दो तरह से आप कंफ्यूज हो गए। आप देखोगे हैज यहाँ पर आप लगाओगे कि लाइट जो है स्केटर्ड अवे मतलब फैल चुकी थी, ठीक है, तो आप लगाओगे हैज प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, क्योंकि ये स्कैटर्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म है, उससे पहले आपने परफेक्ट लगा दिया क्योंकि लाइट जो है वो फैल चुकी थी यहाँ पर। लेकिन आपने एक चीज यहाँ पर नोट नहीं की कि यहाँ पर ये हैज आप लगाओगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि देखना एंड द ब्लू लाइट ये एक अलग एंड आपके पास ये एक अलग फ्रेज हो गई यहाँ पर, ठीक है, इससे पहले अलग हो गई, एंड के बाद अलग हो गई। अलग क्या जोड़ रहा है, blue light has scattered away, blue light फैल चुकी थी, लेकिन यहाँ पर आपके पास कोई सब्जेक्ट नहीं है कि आप इस चीज को एक्टिव वॉइस में नहीं बता सकते, क्योंकि ये लाइट फैल चुकी थी, लेकिन फैलाई किसने ये तो आपको पता ही नहीं है, क्योंकि एक्टिव में हम उसे ही यूज करते हैं जिस चीज के बारे में आपको पता हो कि राम ने ये काम किया, शाम ने किया, किसने किया, लेकिन लाइट किसने फैलाई आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। सो इस चक्कर में आप इसको किस लिए यूज करोगे, पैसिव फॉर्म में। सो यहाँ पर अब क्या आएगा, has been, has been. So इस चीज का भी ध्यान रखना है कि जो एक्शन परफॉर्म किया जा रहा है क्या वो एक्टिव में है, क्या उसका सब्जेक्ट है या नहीं है। सब्जेक्ट नहीं है, लाइट को किसने फैलाया ना किसी को पता है, तो पैसिव में होगा। सो राइट आंसर होगा हैज बीन। बहुत सारे बच्चे इसको हैज करके आएँगे और यहां पर गलत होगा, ठीक है। ये अप्रोच आपको मैं बता रहा हूं सारी चीजें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Blank fill in the blanks number तीन के अंदर क्या होगा, ठीक है, चलेगा। If the air is polluted with small particles, if the air is polluted with small particle natural, ठीक है, otherwise the sunset will be redder, ठीक है। देखिए if the air is polluted with small particle natural, अगर कहता है अगर जो सनसेट है, ठीक है, आ, क्या कह रहा है, आ, कहाँ था, हाँ ये रहा, if the air is polluted, अगर एयर जो है वो पोल्यूटेड है विद स्मॉल पार्टिकल, छोटे छोटे कणों से नेचुरली अगर उसके अंदर है, otherwise the sunset will be redder, अगर उसके अलावा या फिर जो आपका सन है वो कैसे लाल है, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीजें कंडीशन बता रहा है, या तो आपके एयर के अंदर डस्ट है या फिर सूरज जो है वो लाल है, दो ही कंडीशन है। और जब भी या आता है तो या के लिए यूज क्या करते हैं, और आपका ये ए आर नहीं है, यहां पर है और, ठीक है। सो और जब भी आपके लिए या, या तो हवा में डस्ट पार्टिकल है या सूरज लाल है, तो उनको या जहां भी आ गया तो उसको किस लिए जोड़ेंगे आप, और से। So or is your right answer, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ब्लैंक नंबर पांच, ठीक है, हाँ ये हो गया था। The sky the sun is seen reddened as well as light coming directly from the sun, ठीक है। चलिए the sky The sun. देखिए अक्रॉस का मतलब क्या होता है, सबसे पहले इन सबको समझेंगे, आपको खुद समझ में आ जाएगा। देखिए ये नदी है, ठीक है, ये नदी है मान लो एक, ठीक है, रिवर है ये। रिवर के इस किनारे से इस किनारे की अगर आप बात करेंगे, एक इधर से इधर की, तो क्या होगा, अक्रॉस द रिवर, रिवर के दोनों तरफ, ठीक है, किसी भी चीज के दोनों तरफ, across the road, across the river, तो मतलब दोनों तरफ, इस तरफ से इस तरफ की बात करोगे तो यूज होगा अक्रॉस, ठीक है। तो यहां पर देखो the sky across the sun, क्या जो स्काई था वो सन के दोनों तरफ था? नहीं, सन के तो कोई चीज होगी वो दो तरफ थोड़ी ना हो सकती, सन तो गोल है, स्काई तो हर तरफ होगा, ठीक है, तो गलत हो गया। थ्रो का मतलब मान लो ये पाइप है, ये क्या है, पाइप, और इसके बीच में से कोई चीज निकलती है तो इसको आप क्या बोलेंगे, थ्रो, ठीक है। सो क्या जो स्काई है वो सूरज के बीचों बीच निकल रहा है, यहां ये भी गलत हो गया आपका, ठीक है। चलिए बात करते हैं अलोंग। अलोंग का मतलब होता है, मान लो अगेन ये रिवर है, ठीक है, और आप इसके किनारे के साथ साथ यहां पर चल रहे हैं, इसका मतलब होता है अलोंग, किसी के साथ साथ, किसी के साथ साथ, ठीक है, साथ साथ चलना। सो ये क्या सूरज के साथ साथ है? नहीं। अराउंड का मतलब होता है ये सूरज है इसके चारों तरफ, तो जो स्काई है वो सूरज के चारों तरफ है, ठीक है, तो जो स्काई है वो सूरज के चारों तरफ है, तो मतलब कि the sky around is your right answer, around the sun it's seen reddened, मतलब जो स्काई है सूरज के चारों तरफ वो कैसा दिख रहा है आपको, लाल यहां पर दिख रहा है, ठीक है, चलेगा। तो यहां पर राइट आंसर होगा अराउंड, ठीक है, बाकी सबका मीनिंग मैंने आपको बता दिया है। सो यहां पर आपका, यहां पर आपका, अ, जो है 16 क्वेश्चंस का आपका कंप्लीट जो है, अ, 25 क्वेश्चंस का जो कंप्लीट मॉक टेस्ट है वो यहां पर कंप्लीट हो गया है। होप सो आपको english पे एक अच्छी अप्रोच मिली होगी, अच्छा आपका माइंड सेट बना होगा, आपको सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। ऐसी ही क्लासेज आपको बैक टू बैक मिलने वाली हैं, ऐसी ही क्लासेज आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। बस करना क्या है, पढ़ते रहो, तैयारी आपकी बिल्कुल बिंदास करवा देंगे, गर्दा उठा देंगे, बस आप तैयारी करने वाले बनो, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट हिंदी की क्लास में, उसके बाद मैथ, फिर रीजनिंग के अंदर, ठीक है। सारे सवाल आपको ऐसे ही अप्रोच के साथ बिल्कुल खेल खेल में करवा दूंगा, आप टेंशन मत लीजिएगा बिल्कुल भी, ठीक है। चलो थैंक यू सो मच, नमस्कार।